गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम एकांकी संचय संस्कार और भावना जो कि विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखी गई है। तो इस एकांकी के पात्र अविनाश और अविनाश की पत्नी बड़ी भाभी का चरित्र पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम अविनाश का चरित्र चित्रण करते हैं। अविनाश के चरित्र की विशेषता है कि वे जो करते हैं, वह जो कहते हैं करना जानते हैं। उनके पास पैसा नहीं, परंतु उसके लिए वह किसी के आगे हाथ नहीं पसारेंगे। वह फौलाद के समान, फौलाद लोहे के समान है जो टूट जाता है परंतु झुकता नहीं है। अविनाश एक स्वावलंबी व्यक्ति है। वह नहीं चाहता कि कोई उसकी मदद करे, वह नहीं चाहता कि उसका छोटा भाई अतुल उसकी सहायता करे, इससे उसके स्वाभिमान को ठेस पहुंचती है। अविनाश ने विजातीय बंगाली स्त्री, विजातीय दूसरी जाति की स्त्री, बंगाली स्त्री से शादी की है। तो अब हम चरित्र चित्रण पढ़ते हैं अविनाश की पत्नी या बड़ी भाभी। अविनाश की पत्नी, अविनाश की पत्नी के चरित्र की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। वह देखने में बड़ी भोली लगती है परंतु अंदर से अत्यंत सियानी समझदार है। वो बहुत प्यारी और सुंदर है। उसके हृदय में अपनों के लिए असीम सीमा रहित, जिसकी कोई सीमा ना हो, उसके हृदय में अपनों के लिए असीम स्नेह प्यार है। वह अपने पति से बढ़कर संसार में किसी अन्य दूसरे को नहीं मानती। अन्य का अर्थ दूसरे को नहीं मानती। वह अपने पति के लिए अपने प्राण तक न्यौछावर करने को तैयार रहती है। अविनाश की वधू बहुत भोली और बहुत प्यारी है। जो उसे एक बार देख लेता है वह फिर उस रूप को कभी नहीं भूल, कभी नहीं भुला सकता। बड़ी बड़ी आंखें, उनमें शैशव की भोली मुस्कुराहट, अनजान में ही लज्जा से लाल हुए कपोल, कपोल का अर्थ गालों पर रहने वाली हंसी तथा उसके रूप तथा बड़ों के प्रति आदर के भाव ने अतुल और उमा को भी प्रभावित किया। तो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।